नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S Exam Prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। आज है 24 मई और आज हम लोग देखेंगे हमारी प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहला प्रश्न, आपके सामने कुछ कथन दे रखे हैं और आपको सत्य कथन की पहचान करनी है। कृष्णा नदी का उद्गम महाराष्ट्र के महाबलेश्वर में होता है। यह भारत की तीसरी सबसे लंबी नदी है। यह चार राज्यों से होकर बहती है। भीमा नदी कृष्णा नदी के बाएं किनारे की एक महत्वपूर्ण सहायक नदी है। इसको करने का प्रयास करिए। अब देखिए, ये न्यूज चर्चा में इसलिए आई है क्योंकि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच में जो कृष्णा रिवर को लेकर विवाद है वो अभी भी उसको सॉल्व नहीं किया जा चुका है। ऐसा बोला जा रहा है कि नौ वर्ष हो चुके हैं। अब जरा इस मैप में कृष्णा रिवर को देखते हैं तो ये जो ग्रीन कलर से आपको रिवर दिख रही है कृष्णा रिवर है। तो ये आपको महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से इसका उद्गम होता है और फिर ये चार राज्यों में यानी कि महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, इन चार राज्यों से होकर गुजरती है और फाइनली बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अगर बात करी जाए तो सबसे लंबी नदी गंगा, उसके बाद गोदावरी और फिर थर्ड नंबर पे कृष्णा रिवर का नाम आता है। इसकी अगर सहायक नदियों की बात करें, ये भी इंपॉर्टेंट है, भीमा, कोयना, दूधगंगा, पंचगंगा, मालप्रभा, घाटप्रभा, तुंगभद्रा, ये इंपॉर्टेंट कुछ इसकी सहायक नदियां हैं, इनको जरूर याद रखिएगा। वापस अपने प्रश्न पे लौटते हैं तो महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से होता है, एकदम सही कथन है। भारत की तीसरी सबसे लंबी नदी है, यह भी एकदम सही कथन है। चार राज्यों से होकर बहती है और भीमा नदी कृष्णा नदी के बाएं किनारे की महत्वपूर्ण सहायक नदी है। चारों ही कथन यहां पर सत्य हो जाएंगे तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? यहां पर केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण यानी कि कारा की बात हो रही है। महिला और बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत स्थापित एक सांविधिक निकाय है, स्टैचुरी बॉडी है। बाल दत्तक ग्रहण संसाधन सूचना और मार्गदर्शन प्रणाली जो केयरिंग्स के नाम से जानी जाती है, बच्चों और माता-पिता का एक डेटाबेस है जिसका रखरखाव कारा के द्वारा किया जाता है। किशोर न्याय अधिनियम, यहां पर जुवेनाइल जस्टिस की बात हो रही है, में दत्तक ग्रहण और बाल सुरक्षा से संबंधित सभी नियमों को सुव्यवस्थित करता है। इसको करने का प्रयास करिए। अब देखिए, इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज है, इसमें लिखा हुआ है कि महाराष्ट्र राज्य के अंदर 170 पेरेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने बच्चे को अडॉप्ट करने के लिए अप्लाई किया था, बट 11 जनवरी के बाद से ना इनको इस प्रोसेस में बहुत ज्यादा डिले फेस करने को मिल रहा है। इस वजह से ये जो कारा संस्था है ये चर्चा में आ जाती है। अब थोड़ा सा कारा के बारे में जान लेते हैं। अब कारा जो है ये एक सांविधिक निकाय है, इंपॉर्टेंट प्रश्न यहीं से बन जाएगा आपका। और कौन से महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसको भी याद रखेंगे। अब देखिए, जो भारतीय अनाथ बच्चे होते हैं ना, उनको गोद लेने के लिए, उनका पोषण करने के लिए या उनका देखभाल करने के लिए ये कारा एक नोडल एजेंसी है भारत में, ठीक है। इसके अलावा भारतीय जो बच्चे होते हैं ना, वो उनको अगर भारत में कोई गोद लेना चाहता है या विदेशी कोई भारतीय बच्चा गोद लेना चाहता है तो उसके लिए भी ये नोडल एजेंसी का काम करती है। अब जो केयरिंग्स की बात हो रही है ना, तो केयरिंग्स के बारे में क्या है कि ये कारा ही इसको मैनेज करता है। इसमें बेसिकली ये इसलिए बनाया गया था, ये एक सबसे पहले जान लो ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ठीक है। आप इसको गूगल करके सर्च कर सकते हो। तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और ये बनाया इसलिए गया था क्योंकि जो एडॉप्शन का प्रोसेस होता है ना, उसमें ट्रांसपेरेंसी यानी कि पारदर्शिता लाई जा सके और ना जो डिले होता है ना उसको कम किया जा सके। तो पहला वाला कथन एकदम सही हो जाएगा, दूसरा वाला कथन भी एकदम सही हो जाएगा। और यहाँ पर जुवेनाइल जस्टिस का जो एक्ट है वो भी दत्तक ग्रहण और बाल सुरक्षा से संबंधित सभी नियमों को सुव्यवस्थित करता है। तो यहाँ पर तीनों ही कथन सही हो जाएंगे, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा डी। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन से कथन सत्य हैं। ये आपके सामने तीन कथन दे रखे हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 123 राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करता है। अनुच्छेद 213 एक राज्य के राज्यपाल को समान शक्ति देता है। अध्यादेशों को उनकी घोषणा के छह महीने के भीतर संसद एवं राज्य विधानसभाओं के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए। अब देखिए, इंडियन एक्सप्रेस में एक्सप्लेन्ड का जो पेज आता है उसमें गवर्नमेंट की जो पावर है ऑर्डिनेंस को लेकर, उसके बारे में ये पूरा आर्टिकल था। तो यहां पर ऑर्डिनेंस पे पहले भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं और ऑर्डिनेंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो इस पे आगे भी प्रश्न पूछे जाएंगे। थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं। हमारे संविधान के अंतर्गत वन टू थ्री सिंपल सा नंबर है, तो ये प्रेसिडेंट को ये पावर देता है किस चीज की, अध्यादेश निकालने की। अभी प्रेसिडेंट अध्यादेश निकालते हैं दो केसेस में, एक तो जब संसद का सत्र ना चल रहा हो और दूसरा इनको संतुष्टि हो जाए कि ऐसी कार्रवाई करना अति आवश्यक है। अब बेसिकली ये क्या है, अध्यादेश जो है, जब आप राज्य सरकार के स्तर की बात करेंगे तो वो 213 आर्टिकल हो जाता है, तो इसी नंबर की आपस में शफलिंग हो जाती है, तो ये गवर्नर को यही राइट दे देता है। दूसरा, यदि ऑर्डिनेंस निकाला गया है ना तो उसको छह वीक यानी कि छह सप्ताह के अंदर अंदर इसको संसद से या राज्य विधान मंडल जो होता है उससे पास कराना आवश्यक होता है, अदरवाइज ये अपने आप क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा। तो पहला वाला स्टेटमेंट एकदम सही हो जाएगा, दूसरा वाला स्टेटमेंट भी सही हो जाएगा। यहां पर देखिए छह महीने लिखा है, यहां पर छह हफ्ते होना चाहिए था, तो ये वाला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। तो हमारा बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, केवल दो कथन। अगला प्रश्न देखते हैं, आपके सामने कुछ कथन दे रखे हैं और आपको सही कथन की पहचान करनी है। राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर यानी कि ये एनपीआर की बात कर रहा है, इसको एनआरसी से कंफ्यूज मत करिएगा, नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर और नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स। राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर पहली बार 1971 में तैयार किया गया था। इसे 1955 के नागरिकता अधिनियम के तहत तैयार किया गया था। यह देश के नागरिकों का एक डेटाबेस तैयार करता है। अब देखिए यहां पर सबसे पहले एनपीआर का कुछ बेसिक जान लेते हैं। तो एनपीआर को ना 2010 में पहली बार बनाया गया था, ठीक है। एक्चुअली में इसकी स्टार्टिंग हो गई थी जब कारगिल वॉर हुआ था, तो उसी के बाद से ये चर्चा में आने लगा था कि हमारे पास एक ऐसा रजिस्टर होना चाहिए जिसमें विदेशी और जो भारतीय हैं उनके बारे में हमारे पास एक आंकड़ा होना चाहिए कि भारत में कौन-कौन रह रहा है। तो बाद में फाइनली 2010 में इसको पहली बार क्रिएट करा गया था और एनपीआर बनाने के पीछे का उद्देश्य था कि इसमें किसी भी रेजिडेंट की बात हो रही है, यानी कि कोई भी निवासी जो भारत में पिछले छह महीनों से रह रहा है, बड़े ध्यान से सुनिएगा, पिछले छह महीनों से रह रहा है या उसकी मंशा है, यानी कि उसका इरादा है अगले छह महीनों तक, यानी कि इसमें पास्ट की भी बात हो रही है और फ्यूचर की भी बात हो रही है, तो उसको यहां पर मेंशन किया जाएगा। जबकि जब हम लोग एनआरसी की बात करते हैं तो ये ओनली सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए होता है, ठीक है, इस चीज को भी ध्यान रखेंगे। तो अब इस प्रश्न को करते हैं। तो पहली बार 1971 में तैयार किया गया था, ये गलत हो जाएगा। 1955 के नागरिकता अधिनियम के तहत तैयार किया गया, एकदम सही स्टेटमेंट है। देश के नागरिकों का एक डेटाबेस होता है, ये गलत हो गया। नागरिकों का नहीं होता है, निवासियों का होता है। जो भी इस देश में निवास कर रहा है उन सबका होता है। जहां पर नागरिकों की बात आती है वहां पर एनआरसी की बात आती है। तो यहां पर केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो हमारा बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। 2019 की प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न है, स्वदेशी आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, कौन से कथन सही है। अब देखिए, स्वदेशी आंदोलन की जब बात करते हैं ना, तो आपको पता है कि लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया था और इसी विभाजन का विरोध करने के लिए 1905 में कलकत्ता के टाउन हॉल में एक सभा आयोजित करी गई थी और वहीं पर डिसाइड करा गया था कि स्वदेशी आंदोलन को स्टार्ट किया जाएगा और बंगाल विभाजन के विरोध में। प्लस जो मैनचेस्टर में बने हुए कपड़े थे, यानी कि विदेशी कपड़े थे, उनके बहिष्कार की भी बात करी गई थी। इसके अलावा आपको पता है कि लोगों ने एक दूसरे को राखी बांधी थी, ठीक है, और ये किस चीज का प्रतीक था? ये एकता दिखाने का प्रतीक था। और इसी स्वदेशी आंदोलन में 1906 की जब बात करते हैं तो यहां पर राष्ट्रीय शिक्षा परिषद जो थी, ठीक है, इसकी स्थापना भी यहां पर करी गई थी। तो पहला स्टेटमेंट है देशी शिल्पकारों के कौशल तथा उद्योगों को पुनर्जीवित करने में योगदान था। अब मैंने आपको बताया कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करा जा रहा था, मैनचेस्टर के कपड़ों का बहिष्कार करा जा रहा था, और जो भारत में बनी चीजें थी, तो यानी कि भारत के जो शिल्पकार थे, उद्योग थे, उनको वापस से पुनर्जीवित करने का प्रयास किया जा रहा था। तो पहला स्टेटमेंट एकदम सही है और सेकंड वाला स्टेटमेंट भी एकदम सही है। तो यहां पर हमसे सही कथन पूछे गए थे, तो बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। आज के तथ्य पे नजर डालते हैं। राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन, शॉर्ट फॉर्म में इसको नीवा भी कहते हैं। इस पर देखिए यहां पर दो दिन की कार्यशाला आयोजित करी जा रही है, पीआईबी का आर्टिकल है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कि नीवा होता क्या है। तो देखिए नीवा का संक्षिप्त रूप से परिचय कराता हूं। जो भी हमारी विधानसभाएं हैं, ठीक है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। तो इन विधानसभाओं में आपको पता है कि जैसे बहुत सारी कार्यवाहियां होती हैं, संसद की या राज्य विधानमंडल के अपने प्रक्रिया के नियम होते हैं, किस तरीके से इनके अंदर प्रोसीडिंग्स करी जाएंगी, ठीक है, कोई भी काम होगा तो वो कैसे करा जाएगा, उन सब के नियम होते हैं, लॉज होते हैं। तो अभी तक क्या है, वो सारे नियम क्या होते हैं, पेपर वगैरह पे लिखे होते हैं, बुक्स वगैरह में लिखे होते हैं। तो इन प्रक्रिया के नियम हो गए, ठीक है। कोई भी राज्य विधानमंडल जो है वो नोटिस निकालता है, कोई भी बुलेटिन निकालता है, विधानमंडलों में जो बिल पेश करे जाते हैं। इसके अलावा आपको पता होना चाहिए तारांकित और अतारांकित प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है, उनके उत्तर दिए जाते हैं। तो इन सारी चीजों को ना स्मार्ट तरीके से करने का प्रोसेस जो है अब उसको अडॉप्ट किया जाएगा। और इसको क्या करना है, बेसिकली डिजिटल करना है, पेपरलेस करना है। तो जब पेपरलेस की, डिजिटल की, स्मार्ट तरीके से इन सारे प्रोसीडिंग्स की बात होती है तो इसको बोलते हैं नीवा एप्लीकेशन, ठीक है।
अब जैसे यहां पर देखोगे कि 44 मिशन मोड जो परियोजनाएं हैं उनमें से एक है, तो 21 राज्यों की विधानसभाओं ने ना यहां पर हस्ताक्षर कर दिए हैं और 17 जो बची विधानसभाएं हैं उनके लिए उनको जो पैसे वगैरह हैं वो यहां पर एलोकेट कर दिए गए हैं। सबसे पहला जो राज्य था ना जिसने अपने आप को इस तरीके से करा था वो था नागालैंड। इस फैक्ट को भी याद रखिएगा। तो बेसिकली टेक्नोलॉजी के माध्यम से यहां पर जो विधानमंडल होते हैं उनके कार्यों में पारदर्शिता लाना, उनकी जवाबदेही को और मजबूत करना, ये प्रोसेस है नीवा का। इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, आज हम लोगों ने संसद के ऊपर बात करी, ऑर्डिनेंस के ऊपर भी, तारांकित प्रश्नों के ऊपर। तो मेरा प्रश्न आपसे पॉलिटी से रहेगा, दोनों प्रश्न मैं पॉलिटी से आपसे पूछ रहा हूं। पहला प्रश्न आप मेरे को बताइए, तारांकित और अतारांकित प्रश्न क्या होते हैं, और दूसरा जीरो आर क्या होता है। दोनों प्रश्नों के उत्तर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तो आज के सत्र में बस इतना ही रखते हैं। कमेंट करके जरूर बताइएगा आज का सत्र आपको कैसा लगा। आपसे मुलाकात होगी Daily Quiz के अगले सत्र में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।